नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। भारत की रक्षा से रिलेटेड एक बहुत बड़ी न्यूज आ रही है। भारत सरकार की कैबिनेट ने एक अप्रूवल दिया है AMCA fifth generation stealth fighter jet बनाने को लेकर। इसके लिए पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए का अलॉटमेंट भी कर दिया गया है भारत सरकार द्वारा। दरअसल दोस्तों, तुर्की ने अभी कुछ दिनों पहले अपना पहला फाइटर जेट बनाया था, जो स्टेल्थ फाइटर जेट है फिफ्थ जनरेशन का कान, उसको बना दिया था और उसने यह ऐलान भी किया हुआ है कि वो ये फाइटर जेट पाकिस्तान को भी देगा, जो भारत के लिए बहुत ही चिंता का विषय था। तो इसके लिए भारत को भी बहुत ज़रूरी था कि भारत खुद भी एक फाइटर जेट बनाए ऐसा जो स्टेल्थ हो और उसकी ज़रूरतों को पूरा कर सके। इसके लिए भारत सरकार ने यह कदम उठाया है, यह बहुत ज़रूरी था। दोस्तों, इसको अप्रूवल अभी कल शाम को ही मिली है कैबिनेट के द्वारा और पाकिस्तान और चीन में हाहाकार मच गया है इसको लेकर के, क्योंकि यह बहुत ही बड़ी चीज़ है भारत की सिक्योरिटी को लेकर के। दोस्तों, एमका फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट होगा जो कि स्टेल्थ होगा। स्टेल्थ टेक्नोलॉजी ही फिफ्थ जनरेशन में काउंट करी जाती है। इसमें बहुत ही ज़्यादा स्पीड होगी, इतनी ज़्यादा स्पीड होगी कि ये अमेरिका के एफ थर्टी फाइव से भी ज़्यादा स्पीड से आगे। अभी ऑफिशियली रूप से वर्ल्ड के अंदर तीन देशों के पास में फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट है। उसमें पहला नाम अमेरिका का आता है, दूसरा सुखोई का आता है जो रूस का है, सुखोई 57, और तीसरा आता है जे थर्टी थर्टी वन का जो चीन में, चीन ने बनाया है। इसलिए भारत के लिए भी बहुत ज़रूरी हो गया था कि भारत भी अपना कुछ ये बना कर रखे। आपको ये बता दें कि एमका थर्ट, एमका की जो प्रोडक्शन है ये सन 2035 तक की उपलब्ध हो पाएगा भारत की सेना के पास। एमका फिफ्थ जनरेशन लड़ाकू विमान पूरी तरह से भारत में बनाया जाएगा। इसमें जो इंजन लगेगा वो G F four one four engine लगाया जाएगा। इसमें डबल इंजन लगे होंगे और यह सिंगल सीटर का फाइटर जेट होगा। एमका एक मल्टी रोल फाइटर जेट होगा, यानी कि इसमें मिसाइल लगाओ या नहीं लगाओ ये उड़ेगा और इसमें ऑटो पायलट मोड पे भी उड़ सकेगा, मतलब कि पायलट इसमें हो या ना हो, या दोनों तरीके से उड़ने में सक्षम होगा। इसको बनाने के लिए डीआरडीओ और एचएएल की भागीदारी होगी, ये दोनों मिलकर ही इसको डेवलप करेंगे। और इसमें जो पेलोड होगा वो 1500 केजी से ज़्यादा तक का पेलोड इसमें हो सकता है। और इसमें जो इंजन मतलब इंटरनल, और इसमें साढ़े छः हज़ार के जी तक इंटरनल फ्यूल आ सकता होगा। भारतीय फोर्स में ये 9-10 साल के बाद यानी कि 2035 तक उपलब्ध हो जाएगा, जिससे कि भारत की एक सॉफ्ट पावर भी बढ़ेगी और एक डिफेंस पावर भी बढ़ेगी। इससे यह भारत देश के लिए एक ऐसी चीज़ होगी जिसे भारत दूसरे देशों को बेच भी सकेगा। जैसे कि अभी हम लोग देख रहे हैं कि हमने कुछ मिसाइलें बनाई हुई हैं, ब्रह्मोस, उसको हम दूसरे देशों को बेच भी रहे हैं, जैसे कि फिलीपींस को हम बेचना स्टार्ट कर चुके हैं। इससे भारत की कमाई भी होती है। या आप ऐसा देखिए कि यूएसए ने जो अपनी अमीरी बढ़ाई है, जो पैसे बढ़ाए हैं, वो ऐसे नहीं है कि वो कुछ और करने चला गया था, उसने डिफेंस की चीज़ें ही दुनिया को बेची है। अमेरिका तो चाहता ही है कि डिफेंस की चीज़ें उसकी ज़्यादा से ज़्यादा बिके और वो और पैसे वाला हो, युद्ध दूसरे देशों में होता रहे और अमेरिका अपना सारा सामान बेचता रहे। यह एक बहुत ही अच्छी चीज़ है जिससे कि अब एक, एक तो अपने आत्मनिर्भर भी बन जाएंगे डिफेंस के मामले में और उससे हम अर्निंग भी कर सकेंगे।
इन सबको देखकर चीन और पाकिस्तान बहुत ही ज़्यादा परेशान है, क्योंकि इससे कहीं ना कहीं भारत के ये दोनों पड़ोसी देशों को तकलीफ तो होगी ही होगी, क्योंकि भारत के पास फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट होगा। अभी पाकिस्तान के पास फाइटर जेट नहीं है फिफ्थ जनरेशन का। पाकिस्तान दूसरों की तरफ देख रहा है कि उसको कहीं से मिल जाए, चाहे वो चीन दे या तुर्की दे। लेकिन अभी तुर्की ने भी जो अपने अब कान अभी डेवलप किया है, उसके भी प्रोडक्शन होने में काफ़ी टाइम लगेगा, उसे मिलने में भी बहुत टाइम लगेगा। और फिर ये भी देखना होगा कि तुर्की की वो जो टेक्नोलॉजी होगी वो किस टाइप की होगी। चाइना की टेक्नोलॉजी तो हम लोग सब समझते हैं कि कैसी होती है, लेकिन हमें जो देखना है वो तुर्की की टेक्नोलॉजी देखना है और पाकिस्तान फिर इस पर आगे क्या करता है, बेसिकली यही हमें देखना होगा। इससे हमारी सॉफ्ट पावर भी बढ़ रही है और कहीं ना कहीं हमारा एक जौहर भी दिखेगा दुनिया को कि भारत क्या कर सकता है, भारत अपने दम पर क्या कर रहा है। दोस्तों इससे जुड़ी हुई खबरें बराबर अब आती रहेंगी, मैं आपके लिए अपडेटेड वीडियो सारी लेकर आता हूँ, लेकर आता रहूँगा, सारी जानकारी आपको समय समय पर मिलती रहेगी। धन्यवाद।